हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए दो intraday स्टॉक लेके आया हूँ जो आप कल, कल यानी कि 9 नवंबर 2021 के दिन अगर वो लेवल पे मिलते हो तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो। और 2% का स्टॉप लॉस लेवल रहेगा। पहला टारगेट रहेगा वो 6% का रहेगा, दूसरा टारगेट रहेगा वो 12% का रहेगा। तो उससे पहले अपने एक्सेल शीट के ऊपर देख लेते हैं कि 8 तारीख को मैंने 3 trade दिए थे। आपको पता ही होगा जो लोग ने वीडियो रेगुलर देखते हैं। 8 तारीख का अगर वीडियो देखोगे तो 3 trade थे, एक मैन इंफ्रा था, एक CGPOWER था और एक RGL नाम का स्टॉक था। तो तीनों में क्या हुआ था, बाइंग लेवल के ऊपर तो गए थे। देखो मैन इंफ्रा आप देखोगे यहाँ पे मैन इंफ्रा अपना बाइंग लेवल कितना था, 132.6 था। तो स्टॉक बाइंग लेवल के नीचे ओपन हुआ था, उसके बाद ट्रिगर हुआ था, यानी वैलिड सेटअप था। तो वो एक स्टॉक है, तो यहाँ पे मैंने अपडेट कर दिया। दूसरा अपना RGL था, 980.1 के नीचे ओपन हुआ था, उसके बाद नौ सौ नाइन एटी थ्री जितना गया, फिर अपना स्टॉप लॉस लेवल हो गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉप लॉस मैंने 960.5 का स्टॉप लॉस लेवल डाल दिया है और माइनस दो परसेंट डाल दिया है। तो आप देख सकते हो अपना वो पोजीशन क्लोज है। तो आप, आप देखोगे 3 में से और एक CGPOWER था, वो बाइंग लेवल ये था और अपना समझो कि बाइंग लेवल कितना था CGPOWER में 165.10 का था और स्टॉक ओपन ही हुआ 166.50 के करीब, यानी वो अपना क्या हो गया ओपन प्राइस जहाँ 9-8 को देखना है, अगर बाइंग प्राइस से ऊपर ओपन होता है तो वो अपना इनवैलिड सेटअप हो जाता है। तो उसकी वजह से CGPOWER को यहाँ पे अपने डाला नहीं, क्योंकि वो इनवैलिड सेटअप में काउंट होता है। और उसके पहले अपना एक पोजीशन ओपन था, कल का अगर वीडियो देखा होगा तो MGEL नाम का स्टॉक का ओपन था पोजीशन, 91.45 पे बाय किया था, पहला टारगेट अचीव हो गया था 96.9 का और दूसरा टारगेट था 102.4 का। तो कल 101 पे स्टॉक बंद हुआ था और कल मैंने बोला था कि आराम से 104.5 का हाई मार सकता है, तो स्टॉक ने 105.6 का हाई भी मारा था, तो अपने उसमें 12% का भी टारगेट अचीव हो गया था। तो कल यहाँ पे आप देखोगे कल का वीडियो तो यहाँ पे 6% था, लेकिन मैंने ऐड करके 9% कर दिया क्योंकि एवरेज अपना 9% होता है रिटर्न में। <coughs> तो यहाँ पे मैंने 3% इंक्रीज कर दिया। तो कल का वीडियो देखोगे आप तो 66% अपने क्लोज था प्रॉफिट में, उसमें क्या हुआ 3% यहाँ पे इंक्रीज हुआ और 2% यहाँ पे क्या हुआ डिक्रीज हुआ, क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस हो गया RGL में, इसलिए 1% का इंक्रीज हुआ और 66 था वो अपना क्या हो गया अभी एंड में 67 हो गया। और जो मैन इंफ्रा आपने बाय किया है बाइंग लेवल से अभी CMP कितना चल रहा है उसका करीब, अ, 137.80 जितना चल रहा है, यानी बाइंग प्राइस से 4% ऊपर चल रहा है। तो अपना एक ही स्टॉक अभी एक्टिव है मैन इंफ्रा। अगर अभी 2 स्टॉक दूंगा उसमें अ-, अगर वैलिड सेटअप में होगा तो कल यहाँ पे डाल दूंगा। 8 तारीख के 3 में से 2 में मैंने डाला हुआ है। तो ये हो गया अपना एक्सेल शीट के ऊपर। अभी चार्ट के ऊपर चलते हैं और 9 तारीख का जो 2 स्टॉक है उसके बारे में बताता हूँ आपको।
तो देखो उससे पहले मैं MGEL का बताता हूँ। MGEL अपने बाय किया था, उसके बाद कैसा परफॉर्म किया। तो अपने दो तीन दिन मतलब उसको दो तारीख को अपने शायद बाय किया था, दो तारीख को, तो उससे थोड़ा होल्ड रखना पड़ा, लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पे इसके ऊपर बाय किया था। स्टॉक ने नॉन स्टॉप तीन दिन अच्छे से कैंडल बने और आज भी एक सौ चार पाँच गया था, उसके बाद रेड कैंडल बनाई। तो MGEL को अभी आप बाय कर सकते हो, लेकिन अपने इसमें थोड़ा रिस्क ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इसको ये स्टॉक को अपने अभी बाय नहीं करेंगे और आप इसको बाय भी कर सकते हो। मैं लेवल बता देता हूँ। MGEL अभी मैंने ऐड किया क्योंकि मैं जब देख रहा था तब मेरे रडार में नहीं आया था, मिस हो गया था मेरे से इसलिए। लेकिन अभी आप देखोगे चार्ट आपके सामने ही ओपन किया तो वो बाइंग रडार में आ रहा है, इसलिए स्टॉक को अपने बाय कर सकते हैं। तो MGEL अपना पहला स्टॉक रहेगा जो नौ तारीख को आप बाय कर सकते हो। तो आज उसका जो हाई है एक सौ पाँच पॉइंट, आप देखोगे एक सौ पाँच पॉइंट सत्तर का हाई है। तो अपने क्या करेंगे, जो लोग नए उनको फिर से बता दूँ, <coughs> daily chart के ऊपर RSI पचास की वैल्यू सेवेंटी के ऊपर होनी चाहिए। RSI पचास की वैल्यू सेवेंटी के ऊपर होनी चाहिए और रेड कैंडल बननी चाहिए। तो देखो रेड कैंडल भी बनी है daily chart के ऊपर। तो अपने क्या करेंगे, रेड कैंडल के हाई के ऊपर बाय करने का ट्राई करेंगे। यहाँ पे अपने बाय करने का ट्राई किया था, कहाँ पे, एक तारीख का हाई और अपने दो तारीख को इसको मैं एंट्री मारी थी और आराम से अपने बारह परसेंट का टारगेट भी अचीव हो गया था। तो अपने फिर से बाय करने का ट्राई करेंगे। हाई कितना है, एक सौ पाँच पॉइंट सत्तर का है, तो अपने कब बाय करेंगे, एक सौ पाँच पॉइंट अस्सी का अपना बाइंग लेवल होगा। तो जो लोग नए जुड़े उनको फिर से बता दूं अपना रूल्स क्या रहेगा। समझो ये बाइंग प्राइस है तो आपको नौ सात को देखना है, स्टॉक इसके नीचे ओपन होना चाहिए, उसके बाद ब्रेकआउट देना चाहिए। आज CGPOWER में क्या होता, बाइंग प्राइस के ऊपर ही ओपन हुआ था तो वो अपना इनवैलिड सेटअप हो जाता है। तो उसके नीचे ओपन होना चाहिए, उसके बाद ट्रिगर होना चाहिए, तभी वैलिड सेटअप होगा। तो MGEL को अपने बाय कर सकते हो, एक सौ पाँच पॉइंट अस्सी अपना बाइंग लेवल रहेगा। पहला टारगेट रहेगा वो छः परसेंट का रहेगा, यानी एक सौ बारह पॉइंट पंद्रह का आएगा पहला टारगेट आएगा। दूसरा टारगेट आएगा वो आएगा वो बारह परसेंट का आएगा, यानी एक सौ अठारह पॉइंट पचास का आएगा वो दूसरा टारगेट आएगा। जब भी ट्रेड एक्टिव होगा तो अपने दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, एक सौ तीन पॉइंट सत्तर का अपना स्टॉप लॉस लेवल आएगा। तो ये पहला स्टॉक हो गया जो आप नौ तारीख को एंट्री करके एक अच्छा मुनाफा ले सकते हो। दूसरा स्टॉक का नाम है CGPOWER, जो आज अपना इनवैलिड सेटअप की वजह से ट्रेड नहीं हो पाया, तो आप इसको फिर से बाय करने का ट्राई करेंगे। daily chart के ऊपर RSI पचास की वैल्यू सेवेंटी के ऊपर होनी चाहिए और रेड कैंडल बननी चाहिए। तो आपको बताओ, देखो अपना कल बाइंग प्राइस कितना था, एक सौ पैंसठ पॉइंट दस का था, और आज का ओपन प्राइस देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखोगे ओपन प्राइस तो एक सौ छियासठ पॉइंट सत्तर का है। तो इनवैलिड सेटअप की वजह से अपने आज एक्सेल सीट में मैंने इसको डाला नहीं, तो अभी अपने इसको बाय कर सकते हैं। रेड कैंडल बनी हुई है और RSI पचास की वैल्यू सेवेंटी के ऊपर भी है। तो आज के हाई के ऊपर अपने स्टॉक को बाय करेंगे। आज का हाई कितना है, वन सिक्सटी नाइन पॉइंट फिफ्टी का है, तो अपने दस पैसा बफर लगा के वन सिक्सटी नाइन पॉइंट सिक्सटी को ये स्टॉक को बाय करेंगे। पहला टारगेट आएगा वो छः परसेंट का आएगा, वन सेवेंटी नाइन पॉइंट पचहत्तर का आएगा वो पहला टारगेट। दूसरा टारगेट आएगा वो बारह परसेंट का आएगा, One eighty nine point ninety five दूसरा टारगेट आएगा। जब भी ट्रेड एक्टिव होगा तो अपने दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे। दो परसेंट आप करोगे बाइंग प्राइस माइनस दो परसेंट यानी वन सिक्सटी सिक्स पॉइंट ट्वेंटी अपना स्टॉप लॉस लेवल आएगा। तो ये दूसरा स्टॉक हो गया CGPOWER। अभी तीसरा स्टॉक बताने जा रहा हूँ जिसका ना, तो गाइज ये intraday का मतलब ऐसा नहीं कि एक ही दिन में टारगेट अचीव हो जाएगा। जैसे आज मैन इंफ्रा में क्या हुआ, अपने चार पाँच परसेंट ऊपर गया लेकिन टारगेट अचीव नहीं है तो आप उसको कैरी फॉरवर्ड करके रख सकते हैं, दो चार दिन में आराम से टारगेट अचीव हो जाते हैं। तीसरा स्टॉक है BESTAGRO। BESTAGRO में भी सेम सेटअप रहेगा। daily chart के ऊपर RSI पचास की वैल्यू सेवेंटी के ऊपर होनी चाहिए, रेड कैंडल बननी चाहिए। तो रेड कैंडल बनी हुई है तो रेड कैंडल के हाई के ऊपर अपने बाय करेंगे। इसका हाई कितना है, तेरह सौ छियासठ पॉइंट चालीस है, तो अपने दस पैसा बफर लगा के यानी तेरह सौ छियासठ पॉइंट पचास पे स्टॉक को बाय करेंगे। आपको नौ सात को देखना है, बाइंग प्राइस तेरह सौ छियासठ पॉइंट पचास के नीचे ओपन होना चाहिए, उसके बाद ब्रेकआउट देना चाहिए। अगर गैप अप ओपन होता है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो। पहला टारगेट आएगा वो छः परसेंट का आएगा, चौदह सौ अड़तालीस पॉइंट पचास का आएगा वो पहला टारगेट आएगा। दूसरा टारगेट आएगा वो बारह परसेंट का आएगा, पंद्रह सौ तीस पॉइंट पचास का आएगा वो दूसरा टारगेट आएगा। जब भी ट्रेड एक्टिव होगा तो अपने दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, तेरह सौ उनचालीस पॉइंट पंद्रह का आएगा वो अपना स्टॉप लॉस लेवल आएगा। <coughs> तो गाइज मैंने आपको तीन स्टॉक बता दिए। पहला स्टॉक का नाम है MGEL, जो अपना ऑलरेडी बारह परसेंट का टारगेट बुक कर दिया है, तो भी अपने रेड कैंडल बनी है तो अपने रूल्स के हिसाब से उसको बाय कर सकते हैं अगर कल इसके ऊपर ट्रेड करता है तो। दूसरा स्टॉक है CGPOWER और तीसरा स्टॉक है BESTAGRO। तीनों में ट्रेड करके एक अच्छा मुनाफा ले सकते हो, लेकिन साथों साथ स्टॉप लॉस रूल्स भी आपको फॉलो करना रहेगा guys. Thank you very much guys. और प्लीज़ गाइज वीडियो बहुत कम लाइक करते हो आप और मोटिवेट नहीं मिल पा रहा, तो गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, अच्छा लगे तो। Thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you, bye bye. और गाइज एक बात और बताना चाहता था मैं आपको बताता हूँ कि साथों साथ मैं अभी देखो आप अगर जो Twitter फॉलो करते हो और टेलीग्राम, तो उनको पता ही होगा कि मैंने ये अपडेट दिया था। ऑप्शन सेलिंग का भी प्रैक्टिस मैं कराता हूँ और मैं खुद भी करता हूँ, एक लॉट के साथ अभी करते हैं और मैं तो पिछले एक दो साल से करता हूँ, लेकिन अभी धीरे धीरे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो ऑप्शन सेलिंग में भी मैं बताता हूँ। तो आप अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हो ऑप्शन सेलिंग में तो आप देख सकते हैं। आज मैंने इन्फोसिस का क्या किया है, सत्रह सौ बीस जितना चल रहा था तब मैंने स्ट्रेडल बेचा है, सत्रह सौ बीस का कॉल और पुट बेचा है। और मैं चाहता हूँ कि मतलब मेरे चार्ट में ऐसा आ रहा है कि इन्फोसिस आने वाले दस पंद्रह दिन थोड़ा साइडवेज रहेगा, यानी ऊपर जाएगा तो सत्रह सौ पचास साठ जाएगा, फिर नीचे जाएगा तो सोलह सौ अस्सी जाएगा, मतलब वही रेंज में बार बार सत्रह सौ के रेंज में ही घूमेगा, इसलिए मैंने उसको सेल किया है। अभी देखते हैं क्या होता है, और जो भी होगा अगर एग्जिट होगा तो भी मैं यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। उससे पहले मैंने ये अपडेट नहीं किया था, पेट्रोनेट का भी मैंने सेल किया था, वो स्ट्रैंगल बेचा था पेट्रोनेट दो सौ बीस और दो सौ चालीस का, तब दो सौ तीस चल रहा था और मेरे को लग रहा था कि पेट्रोनेट आने वाले वन वीक के लिए साइडवेज रहेगा, तो वो दो सौ तीस भी रहा है। और आज एग्जिट करने का रीज़न यही था कि कल पेट्रोनेट का रिजल्ट है और डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट है, इसलिए मूवमेंट आ सकती है। कोई भी न्यूज़ होता है तो अपने स्टॉक में से एग्जिट करते हैं, इसलिए पेट्रोनेट एग्जिट कर दिया है मैंने आज। उसके बाद इन्फोसिस में, क्योंकि अपने एक लॉट के साथ ही कर रहे हैं तो इसमें से एग्जिट करेंगे तो ही इसमें एंट्री करेंगे, एक साथ तीन चार चार लॉट नहीं करेंगे। और इसमें प्रैक्टिस करेंगे, इसमें भी जैसे intraday में अपने करते हैं प्रैक्टिस, इसमें भी पाँच छः महीने प्रैक्टिस करेंगे और कैसा परफॉर्मेंस रहता है उसके हिसाब से आपको मैं बताता रहूँगा। तो गाइज इतना ही था आज के वीडियो में। Thank you very much. और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना।